खीड़ो फूल और सेबस्के सब्सक्राई का हीज़ों फूलों के अंदर घुस जाते हैं और घुसने के बाद यह फूलों को नश्ट कर देते हैं जिससे फूल गिर जाते हैं और फूल डैमेज हो जाते हैं और हमारा उत्पादन कम हो जाता है त्रिप्स के कंट्रोल के लिए स्पिनोसाइट को 0.5 ml प्रत लिटर की दर से 300 लिटर पानी में मिला के छिड़काओ करना चाहिए इससे हमारा जो है कीडों का जो असर है वो कम हो जाएगा फिर हमें ये भी शुनिश्चित करना है बसंद कालीन मुंग में कि जब फलियां बन रही हो फलियों में दाना बढ़ रहा हो तब खेतों में नमी की कमी ना हो नमी की कमी होने से फिर हमारी जो उत्पादकता है वो प्रभावित हो जाएगी हमारी दूसरी मुंग की फसल जो इस समय खेतों में है वो है गरिश्मकालीन मुंग अभी 20 से 25 दिन की फसल होई है इस फसल को निराई गुडाई की आशकता है निराई गुडाई कर हम इसमें इमीडा क्लोरोपिड का 0.2 से 0.3 अमेल प्रती लिटर की दर से 300 लिटर पानी का स्प्रे खेत में कर सकते हैं इराई गुडाई और दवाई के स्प्रे के बाद 25 दिन की फसल होने पर हमें हलका पानी भी लगा दे खेत में कभी भी पानी मुंग की फसल में भरना नहीं चाहिए भरने से फसल पर प्रतिकुल प्रभाव पड़ता है और फिर धीरे जैसे टेक करता है नश्ट करने की कोशिश करता है तो उसके लिए भी स्पिनोस हैट की दवा कारगर है